हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन का पिछले कुछ दिनों में आपको पता होगा फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट चल रहा है, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट चल रहा है Haryana Police का, ठीक है। मेल का भी हुआ है, कांस्टेबल मेल का, कांस्टेबल फीमेल का, सब इंस्पेक्टर मेल का, सब इंस्पेक्टर फीमेल का और आईआरबी का, इन सभी के लगभग सभी चीज़ें ऑलरेडी हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एचएससी का कमाल देखो यारो, मशीन ने बताया गलत डाटा, पीएमटी की मशीन में फॉल्ट, आपके साथ ऐसा तो नहीं हुआ। दोस्तों एक कैंडिडेट ने कांस्टेबल के लिए भी अपना मेजरमेंट टेस्ट करवाया और सब इंस्पेक्टर मेल के लिए अपना मेजरमेंट टेस्ट करवाया, लेकिन कांस्टेबल मेल की हाइट और chest और उसी कैंडिडेट की सब इंस्पेक्टर में हाइट और chest अलग-अलग शो करी गई, दोनों की स्लिप बंदे के पास मौजूद है। तो ये दोस्तों यहाँ पे बात आती है, या तो कांस्टेबल वाले दिन मशीन में फॉल्ट था इस कैंडिडेट के साथ में, या फिर जब सब इंस्पेक्टर के मेजरमेंट टेस्ट हुआ उस दिन मशीन में फॉल्ट था। तो कहीं ना कहीं चूक हम कह सकते हैं इस चीज़ के बारे में। तो ये नहीं पता कि किस दिन फॉल्ट था, आप यहाँ पे देख लीजिए। तो दोस्तों ये है मेल कांस्टेबल, एक बार आप यहाँ पे देख लीजिए, नाम देखिए, उसके बाद रोल नंबर देखिए, एडवर्टाइजमेंट तीन स्लैश दो हज़ार अठारह, category number F, name of the post male constable GD, तेरह तारीख को था इसका, ठीक है, नौ बजे। मेल है, बीसीए कैटेगरी है। तो यहाँ पे आप देखिए हाइट कितनी चाहिए इसकी, तो यहाँ पे मैं बड़ा कर देता हूँ इसको। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट ज़रूरी है और एक सौ सड़सठ अड़सठ सेंटीमीटर इसने मशीन ने निकाली है, ठीक है। उसके बाद chest कितनी चाहिए नॉर्मल इक्यासी, और फुलाव के साथ मतलब इसकी बैठ कितनी बैठी नब्बे पॉइंट पाँच बैठी, क्लियर है। उसके बाद फुलाव के बाद पिचासी चाहिए, इसकी बैठी एक सौ तीन पॉइंट सात, ठीक है। उसके बाद में है तो दोस्तों आगे यहाँ पे बताया गया कि चार सेंटीमीटर की आपकी फुलाव होनी चाहिए और इसने फुलाया तेरह पॉइंट दो। ये सारा डाटा मशीन ने बताया है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये कैंडिडेट क्वालिफाइड माना गया है, ठीक है। आगे नीचे देख लें, ये आपके साइन वाइन आप देख सकते हैं अच्छी तरह से, ठीक है। तेरह तारीख को हुआ है, ये टाइम है, ठीक है। और नीचे कैंडिडेट ने कुलदीप ने अप्रूव कर दिया इसको, ठीक है। आप अच्छे ध्यान से देख सकते हैं, मेल कांस्टेबल का ये डाटा मशीन ने शो किया है, दो हज़ार अठारह की कैटेगरी है दोस्तों, ठीक है। अब दिखाता हूं मैं इसके बाद वाला।
नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं कुलदीप ए के, क्लियर है। कैटेगरी नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं, पोस्ट का नाम भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, टाइम आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्लियर आप सभी को दिख रहा होगा, ठीक है। उसके बाद में कैटेगरी आप चेक कर सकते हैं, पहले वाले में और अब वाले में बी सी ए ही है। तो यहाँ पे देखिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर मशीन ने कितनी बिठाई, 160.7, एक सौ सड़सठ पॉइंट सात। यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं दोस्तों, chest यहाँ पे नॉर्मल इक्यासी, मशीन ने बताई पिचानवे, ठीक है। और फुलाव के साथ पिचासी, यहाँ मशीन ने बताई एक सौ तीन पॉइंट नौ, ठीक है। और पहले ये फुलाव कितना चाहिए चार, और अब कितनी बैठी आठ पॉइंट नौ। मानते हैं छाती में फर्क हो सकता है chest में, लेकिन hight में मेरे हिसाब से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। ये हो सकता है भाई बच्चे ने, कैंडिडेट ने बाल वाल कटवाए हों, ऐसा कुछ हो। मैंने ऐसी उससे बात की तो ऐसा कुछ भी नहीं था दोस्तों, और शायद इन चीज़ों से फर्क भी नहीं पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए डेट टाइम आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है ना। और कुलदीप ने इसको अप्रूव किया उस दिन। तो दोस्तों मेरे को ये चीज़ आपको दिखानी थी और इस कैंडिडेट को रिजेक्ट कर दिया गया है, कांस्टेबल में इसको एक्सेप्ट कर लिया गया है और सब इंस्पेक्टर में इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे दो बातें सामने आती हैं। <clears throat> हो सकता है मशीन में फॉल्ट हो, कहीं ना कहीं पॉसिबल है ये चीज़ की मशीन में फॉल्ट हो। दूसरा ये भी हो सकता है कि कैंडिडेट का नेचुरल कुछ ना कुछ चेंज हुआ हो, मेरे को नहीं लगता ऐसा। मैंने उससे पूछा भाई कटिंग वटिंग कराई हो आपने, कुछ फ़र्क पड़ा हो, जूते अलग पहने हो, कुछ और चीज़ किया हो, तो उन्होंने बताया ऐसा कुछ भी चेंज नहीं था, सेम टू सेम वही चीज़ें थी, लेकिन मेजरमेंट कहीं ना कहीं उसके सामने चेंज हुआ है। तो दोस्तों बस यही एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ SHARE करनी थी। आपके साथ ऐसा तो नहीं हुआ होगा, यदि आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो प्लीज़ आप मुझे मेल के माध्यम से अपने रिसिप्ट सेंड कीजिए, ताकि उसके बारे में भी कोई अपडेट सभी के साथ SHARE कर सकें। आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी है LIKE और COMMENT करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों ये वीडियो आपने यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। BHGWAAN KRE आप सभी का दिन शुभ रहे।